हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप अपने Google Gallery के अंदर कोई भी फोटो और वीडियो को छुपाना चाहते हैं, हाइड करना चाहते हैं, तो वो कैसे करें। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से देखते रहिए। तो सबसे पहले आपको मैं Google Gallery ओपन करके दिखाता हूँ। मुझे कौन सी फ़ोटो हाइड करनी है मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो मुझे ये फ़ोटो हाइड करनी है, ठीक है, ये फ़ोटो है, इसे हाइड करना है। तो इसे हाइड करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फाइल मैनेजर में जाना होगा। तो आपके फ़ोन में हो, हो सकता है फाइल मैनेजर होगा या फाइल्स होगा ये वाला, तो आप उसमें चले जाएं, ठीक है। तो मैं फाइल्स में चले जाता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर इमेजेस में जाना है, ठीक है। और वो जो फोटो थी उसे ढूंढ ले, तो वो फोटो मेरे कैमरे में थी, ये रही वो फोटो, ठीक है। तो इसे हाइड करने के लिए इस पे देर तक प्रेस करना है तो ये सेलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है और रीनेम पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर इसका नाम चेंज करके, नाम पूरा नहीं चेंज करना है, बस JPEG हटाना है और डॉट रहने देना है, ठीक है। यहाँ लिखना है TEXT, text, ओके कर दें। रीनेम करेंगे वैसे ही ये फोटो यहाँ से गायब हो जाएगी। फोटो यहाँ से भी हाइड हो गई है। अब आपको मैं दिखाता हूँ Google Gallery में, तो यहाँ से भी वो फोटो गायब हो गई है, हाइड हो गई है। तो अब ये फोटो हाइड हो गई है। अगर आप इसे वापस लाना चाहते हैं तो कैसे लाएं, चलिए देखते हैं। तो आपको वापस से अपने फाइल्स में आना है और यहाँ पर आपको सर्च के ऑप्शन पे आना है और यहाँ सर्च करना है TEXT यानी टेक्स्ट, TEXT text search करें और सर्च कर लें, तो आपको यहाँ पर आपकी फ़ोटो आ जाएगी। तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये फ़ोटो ओपन नहीं होगी, यहाँ पर किसी भी चीज़ से ओपन नहीं होगी, आपको कुछ ना कुछ उल्टा सीधा लिखकर आएगा। तो ओपन करने के लिए आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, रिनेम पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसे TEXT को आ, हटाना है, डॉट रहने देना है और यहाँ पर लिखना है JPEG, ठीक है, ओके कर दें, रिनेम कर दें। अब आप यहाँ पर इमेजेस में आएंगे और यहाँ पर कैमरे में थी वो इमेज, तो ये देखिए यहाँ पर ये इमेज आ गई है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर भी वो इमेज आ जाएगी, ठीक है, आप देख सकते हैं इमेज आ गई है। और आप चाहते हैं वीडियो को हाइड करना, तो कौन सी वीडियो हाइड करना है, जैसे Google Gallery से कोई एक वीडियो देख लेता हूं मैं।
ये देखिए व्हाट्सएप की ये वीडियो है, मुझे इसे हाइड करना है, ठीक है। तो इसके लिए मैं वापस से अपने फाइल्स में जाऊंगा और यहाँ पर मुझे वीडियो के ऑप्शन पे चले जाना है और ये वीडियो मुझे हाइड करनी है। तो इस पे देर तक प्रेस करके इसे सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करना है, रीनेम पे क्लिक करना है। यहाँ देखिए डॉट एम पी फोर है, तो सिर्फ एम पी फोर को यहाँ से आप रिमूव करें और यहाँ पर आप लिखें T E X T text, okay कर दें, रीनेम कर दें, ठीक है। तो वीडियो यहाँ से चली जाएगी और एज वेल यहाँ से भी वीडियो चली जाएगी। वापस लाने के लिए वही करना है आपको, यहाँ से बैक आना है, सर्च के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर टेक्स्ट सर्च करना है तो वीडियो नज़र आ जाएगी। बस आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे जाना है, रीनेम पे जाना है और यहाँ पर टेक्स्ट हटा के एम पी फोर लिख देना है, ओके कर देना है। अब ये वीडियो भी वापस से यहाँ पर आ जाएगी। तो इस तरीके से आप कोई भी Photo Video को हाइड कर सकते हैं।